हेलो एवरीवन, पिछली क्लास में हमने चर्चा की थी गरीबी के बारे में और उसमें हमने गरीबी के लिए जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी, जैसे गरीबी क्या है, गरीबी के प्रकार, गरीबी से संबंधित समितियां कौन सी हैं, उनके कारण क्या हैं, गरीबी के निवारण के उपाय क्या हैं, उन सब के बारे में चर्चा की थी। आज हमारा जो टॉपिक रहेगा वह रहेगा भ्रष्टाचार, Corruption. भ्रष्टाचार, Corruption. और आप सब प्रशासनिक अधिकारी बनने जा रहे हैं तो आपने इसके बारे में ज़रूर सुना होगा कि भ्रष्टाचार क्या है। देखिए, सामान्य भाषा में यदि हम बात करें तो भ्रष्टाचार क्या है कि अपने स्वार्थ के लिए आप अनुचित लाभ उठाने हेतु अपने पद का, अपने कर्तव्यों का और अपने अधिकारों का जब दुरुपयोग करते हैं तो उसे हम कहते हैं भ्रष्टाचार। जनरली जैसे ही भ्रष्टाचार शब्द आपके कानों में पड़ता है तो आपको लगता है कि भ्रष्टाचार का मतलब है कि पैसा की हेराफेरी, ठीक है, जबकि पैसे की हेराफेरी को ही भ्रष्टाचार नहीं कहते हैं। भ्रष्टाचार एक ब्रॉड प्रोस्पेक्ट है, यानी एक व्यापक अवधारणा है। लेकिन वर्तमान में यदि हम देखें तो इसे एक सामाजिक बुराई के रूप में देखा जाता है। अब आपको लगेगा कि मैम सामाजिक बुराई कैसे है भ्रष्टाचार, क्योंकि भ्रष्टाचार केवल एक ही व्यक्ति को प्रभावित नहीं करता, बल्कि ये समाज के सभी पक्षों पर व्यापक प्रभाव छोड़ता है, चाहे वो आर्थिक पक्ष हो, राजनीतिक पक्ष हो, सामाजिक पक्ष हो, सभी को इक्वली वो इफेक्ट करता है। इसीलिए हम जो भ्रष्टाचार है उसको एक सामाजिक बुराई के रूप में देखते हैं। भ्रष्टाचार एक जटिल सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक घटना है जो सिर्फ हमारे देश को ही नहीं बल्कि सभी देश के सभी व्यक्तियों को डायरेक्ट इनडायरेक्टली प्रभावित करती है। तो भ्रष्टाचार की यदि हम परिभाषाओं के बारे में बात करें तो भ्रष्टाचार आज ही नहीं पाया जाता, भ्रष्टाचार हमारे प्राचीन काल से चला आ रहा है। अगर आप कौटिल्य की अर्थशास्त्र पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी कौटिल्य ने भ्रष्टाचार को चर्चा की है, भ्रष्टाचार को परिभाषित करने का प्रयास किया है कि भ्रष्टाचार से सरकारी खजाने का दुरुपयोग, प्रशासनिक अक्षमता और राष्ट्रीय विकास के मार्ग में जो बाधा उत्पन्न होती है उसी को क्या कहा गया है, भ्रष्टाचार। इवन कौटिल्य ने तो एक एग्जाम्पल भी दिया है भ्रष्टाचार के लिए कि कोई भी मछली पानी में रह के यदि पानी न पिए तो ऐसी स्थिति में हम क्या कह सकते हैं कि वह भ्रष्टाचार नहीं कर रही है। तो अगर कोई भी व्यक्ति, अगर हम इस प्रकार से बोले कि आपकी जीभ पे मीठा रखा जाए और आप उस मीठे का टेस्ट, या आपकी जीभ पे जहर रखा जाए और उस जहर का टेस्ट आपको नहीं पता चल रहा है, इसका मतलब आप भ्रष्टाचारी नहीं हैं। तो भ्रष्टाचार हर जगह पाया जाता है, हर जगह, हर देश में, हर रूप में भ्रष्टाचार को देखा जा सकता है। तो कौटिल्य ने सरकारी खजाने के दुरुपयोग, प्रशासनिक अक्षमता और राष्ट्रीय विकास के मार्ग में बाधा उत्पन्न करने के रूप में भ्रष्टाचार को परिभाषित किया है। भ्रष्टाचार के संबंध में एक रिपोर्ट जारी की जाती है जिसे हम भ्रष्टाचार बोध सूचकांक कहते हैं, यानी Corruption परसेप्शन इंडेक्स होती है।
उसको जारी करने वाली जो संस्था है transparencyinternational, उसके द्वारा भी भ्रष्टाचार को निजी लाभ के लिए गई सौंपी गई शक्तियों के दुरुपयोग के रूप में परिभाषित किया गया है। सेकेंड एआरसी ने भी भ्रष्टाचार को एक फॉर्मूले के रूप में परिभाषित करने का प्रयास किया गया है कि भ्रष्टाचार एकाधिकार और जो विवेकाधिकार शक्तियां होती हैं उनके रूप में यदि जवाबदेहिता न हो तो उसे हम क्या कह सकते हैं, भ्रष्टाचार कह सकते हैं। तो भ्रष्टाचार को अलग-अलग प्रकार से परिभाषित किया गया है। भ्रष्टाचार निरोधक समिति जो कि 1962 में गठित की गई थी, उसके द्वारा भ्रष्टाचार को प्रशासनिक जीवन और पद में उपलब्ध विशेष परिस्थितियों का या स्थिति के लाभ से संलग्न शक्ति और प्रभाव का अनुचित और स्वार्थपूर्ण उपयोग ही भ्रष्टाचार कहलाता है। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो भ्रष्टाचार की कोई भी परिभाषा आपसे एग्जाम में 20 वर्ड्स में पूछी जा सकती है। तो सभी परिभाषाएं अपने आप में इंपॉर्टेंट है। तो भ्रष्टाचार क्या है? भ्रष्टाचार एक व्यापक अवधारणा है जो कि राजनैतिक, आर्थिक, सामाजिक, सामाजिक सभी पक्षों को सभी पक्षों को प्रभावित करती है। यदि हम भ्रष्टाचार की बात करें तो भ्रष्टाचार की अगर सामान्य आपसे पूछा जाए कि भ्रष्टाचार क्या है, तो अपने स्वार्थ या अनुचित लाभ के लिए, अपने स्वार्थ या अनुचित लाभ के लिए अपने पद, शक्तियों, अधिकारों, कर्तव्यों, अधिकारों का दुरुपयोग तथा कर्तव्यों का उल्लंघन करना ही ही भ्रष्टाचार है। तो भ्रष्टाचार में क्या करता है, कोई भी व्यक्ति अपने फायदे के लिए जिस पद पर वो कार्य कर रहा है, जिस शक्तियों का उसको उपयोग करना चाहिए, जिन अधिकारों का उपयोग वो कर सकता है जनहित के लिए, उसका क्या करता है, अपने हित या अपने लाभ के लिए या अपने स्वार्थ के लिए उसका प्रयोग करता है। अगर हम भ्रष्टाचार की अलग-अलग परिभाषाओं की बात करें, भ्रष्टाचार की परिभाषाएं, तो कौटिल्य की जो परिभाषा है अगर हम उसकी बात करें तो कौटिल्य ने क्या कहा है, कौटिल्य ने कहा है कि सरकारी खजाने का दुरुपयोग, सरकारी खजाने का दुरुपयोग, प्रशासनिक अक्षमता, प्रशासनिक अक्षमता या प्रशासनिक अक्षमता या जो शक्तियां हैं जो राष्ट्रीय विकास के मार्ग में बाधा उत्पन्न करने के रूप में, राष्ट्रीय विकास के मार्ग में बाधा के रूप में रूप में इसे परिभाषित किया गया है। अगली जो परिभाषा है वो है transparencyinternational, और ये एक अंतर्राष्ट्रीय एनजीओ है इंटरनेशनल, जिसके द्वारा भ्रष्टाचार बोध सूचकांक जारी किया जाता है। और इसने क्या किस प्रकार से भ्रष्टाचार को परिभाषित किया है, तो इसके अनुसार निजी लाभ के लिए सौंपी गई शक्तियों के दुरुपयोग को ही भ्रष्टाचार कहा गया है। निजी लाभ के लिए, लाभ के लिए सौंपी गई शक्तियां गई शक्तियों का दुरुपयोग ही क्या है, भ्रष्टाचार है। तो ये हमें ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि भ्रष्टाचार बोध सूचकांक क्या है, कौन जारी करता है और करंट में उसका स्टेटस क्या है। ठीक है, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। सेकंड एआरसी, जिसे हम द्वितीय प्रशासनिक आयोग कहते हैं, द्वितीय प्रशासनिक आयोग, उसके अकॉर्डिंग यदि हम भ्रष्टाचार को परिभाषित करें तो एकाधिकार प्लस विवेक, दोनों में एकाधिकार प्लस विवेक की उपस्थिति हो लेकिन जवाबदेहिता का अभाव हो, ऐसी स्थिति क्या कहलाती है, तो ऐसी स्थिति भ्रष्टाचार कहलाती है। और एक महत्वपूर्ण परिभाषा जो कि भ्रष्टाचार के संबंध में दी जाती है वो है आपकी भ्रष्टाचार निरोधक समिति के द्वारा। भ्रष्टाचार निरोधक समिति 1962। और इस समिति ने भ्रष्टाचार को किस प्रकार से परिभाषित किया गया है कि सार्वजनिक पद और जीवन में उपलब्ध जो विशेष स्थिति है उसके साथ जुड़ी हुई शक्ति और प्रभाव का अनुचित और स्वार्थपूर्ण उपयोग भी क्या है, भ्रष्टाचार है। तो सार्वजनिक जीवन व पद से जुड़ी हुई जुड़ी हुई विशेष जो स्थिति है उसको हम क्या कह सकते हैं, जुड़ी हुई विशेष स्थिति से अनुचित लाभ प्राप्त लाभ प्राप्त करना और उसका स्वार्थपूर्ण उपयोग करना, अनुचित लाभ प्राप्त करना तथा स्वार्थपूर्ण उपयोग करना ही ही भ्रष्टाचार है। तो कोई भी डेफिनेशन आपसे 20 वर्ड्स में पूछी जा सकती है कि भ्रष्टाचार को परिभाषित कीजिए। देखिए, अगर जनरली पूछा जाए तो आपको वो परिभाषा लिखनी है जो हमने सामान्य रूप से पढ़ी थी, और अगर स्पेसिफिकली पूछा जाए कि कौटिल्य के अनुसार क्या थी, transparencyinternational के अकॉर्डिंग क्या है या सेकंड एआरसी के अकॉर्डिंग क्या है, तो आपको जो स्पेसिफाइड है डेफिनेशन उसी को मेंशन करना है। अब हम बात करते हैं कि जो भ्रष्टाचार है उनके मुख्य कारण क्या-क्या है। तो जब हम भ्रष्टाचार के कारणों की बात करते हैं तो इन्हें हम अलग-अलग पॉइंट पे देखकर बात करेंगे। भ्रष्टाचार के कारण, और भ्रष्टाचार के कारण हम कई आधार पर यहाँ देखने का प्रयास करेंगे, जैसे राजनीतिक कारण क्या है भ्रष्टाचार के, फिर हम बात करेंगे भ्रष्टाचार के प्रशासनिक कारण, एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस कौन-कौन से हैं भ्रष्टाचार के लिए, फिर हम बात करेंगे यहाँ पर सामाजिक कारण और नैतिक कारणों की, और फिर हम बात करेंगे आर्थिक कारणों की, सामाजिक व नैतिक कारण और फिर आर्थिक कारण। तो कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के आधार पर हम भ्रष्टाचार के कारणों की चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं राजनीतिक कारण। देखिए, राजनीतिक कारण क्या है कि वर्तमान में सत्ता की प्राप्ति के लिए या पद की प्राप्ति के लिए या अच्छे विभाग की प्राप्ति के लिए राजनीति का अपराधीकरण होता जा रहा है। यानी राजनीति में अब जो है धन बल, बाहुबल का प्रयोग ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और इसी को इनकैश करने के लिए जो भ्रष्टाचार की प्रवृत्ति होती है वो बढ़ जाती है। जैसे कोई व्यक्ति जो बहुत पैसा लगा के किसी पद को प्राप्त करता है, राजनीतिक सत्ता को प्राप्त करता है, तो उसके द्वारा भ्रष्ट तरीकों के माध्यम से उस खर्च किए गए धन का पुनः अर्जन किया जाता है। दूसरा, चुनावों में बेहिसाब धन का प्रयोग करना।
ठीक है। फिर है क्रॉनिक कैपिटलिज्म। क्रॉनिक कैपिटलिज्म क्या होता है कि इसके माध्यम से जो प्रशासक है और जो राजनीतिक है उनके मध्य एक गठबंधन हो जाता है और उस गठबंधन के माध्यम से जो भी नीतियां हैं वो पूंजीपतियों के हित के अनुसार ही बनाई जाती है। तो पूंजीपतियों के द्वारा अपने, अपने लाभ के लिए सरकार के द्वारा जो भी नीतियों का प्रयोग किया जाता है दैट इज क्रोनिक कैपिटलिज्म। राजनीतिक दलों के द्वारा भी स्वहित को प्राथमिकता देने के माध्यम से क्या किया जाता है, भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया जाता है। भ्रष्टाचार के प्रशासनिक कारण की हम बात करें तो पहले तो आप देखेंगे कि भ्रष्टाचार की औपनिवेशिक जो नौकरशाही की प्रवृत्ति है वो भी एक महत्वपूर्ण कारण है। शुरू से देखा जाए तो जब से नौकरशाही की प्रवृत्ति आई थी तो उसी समय से यहाँ पर गोपनीयता की संस्कृति पाई जाती है। गोपनीयता की संस्कृति के कारण जो चीज़ें होती हैं वो ओपन में नहीं आती है, उनको, अ, सार्वजनिक नहीं किया जाता है। ऐसी स्थिति में भ्रष्टाचार की संभावनाएं ज़्यादा बढ़ जाती है। असफल प्रशासनिक सुधार, समय-समय पर प्रशासन में सुधार के लिए प्रशासनिक सुधार लागू किए जाते हैं, लेकिन वो पूर्ण रूप से सफल नहीं हो पाते हैं। लोक सेवकों की आय कम होना, अब होता क्या है कि लोक सेवक की आय, जैसे आज हम आर एस आई एस की बात कर ले तो इफेक्टिव जो सैलरी होती है लाख दो लाख होती है, ठीक है, इससे ज़्यादा सैलरी तो प्राइवेट सेक्टर में वैसे ही होती है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि लोक सेवक अपनी जो आवश्यकताएं हैं, जो अपना स्टेटस है, उसको मेंटेन करने के लिए भ्रष्ट गतिविधियों में लिप्त हो जाते हैं और वो उसे वहां पर भ्रष्टाचार के माध्यम से कंपनसेट करना चाहते हैं। प्रभावी शिकायत तंत्र का न पाया जाना, कि आज आपके, अगर आपके साथ कोई भी भ्रष्टाचार की घटना घटित हुई है तो उसके लिए एक प्रभावी शिकायत निवारण तंत्र नहीं पाया जाता है। इसके कारण उन घटनाओं को सार्वजनिक नहीं किया जाता और उनसे समाधान भी नहीं मिल पाता। और सबसे बड़ी बात, लालच और असंतुष्टि होना। कहते हैं ना कि कोई भी चीज़ आपकी ज़रूरतों को पूरा कर सकती है लेकिन आपके लालच को नहीं। गांधी जी का ये कोटेशन है। तो यहाँ पर लालच इतना ज़्यादा बढ़ गया है। दूसरा, उपभोक्तावादी संस्कृति का बढ़ना। ये क्या है, ये आपके सामाजिक और नैतिक कारणों में शामिल किया गया है कि आज लगातार व्यक्तिवादिता बढ़ती जा रही है, भौतिकतावादी संस्कृति बढ़ती जा रही है, मेटलिस्टिक लाइफ में हम ज़्यादा बिलीव करने लगे हैं, उपभोक्तावादी संस्कृति बढ़ती जा रही है। आज धन ही प्रतिष्ठा का आधार हो गया है। जब धन प्रतिष्ठा का आधार हो गया है तो हो क्या रहा है, धीरे-धीरे धन कमाने पर बल दिया जा रहा है कि चाहे किसी भी प्रकार से हो, बाई हुक बाई कुक हमें क्या करना है, धन अर्जन करना है। और ऐसी स्थिति में क्या होता है कि व्यक्ति के द्वारा जो भ्रष्ट आचरण होता है, जो करप्ट प्रैक्टिसेस होती हैं, उनको भी फॉलो किया जाता है। ऐसी स्थिति में जो भ्रष्टाचार की गतिविधियां होती हैं उनको क्या मिलता है, बल मिलता है। तो लगातार यदि हम देखें तो आज धन ही सामाजिक प्रतिष्ठा का आधार बनता जा रहा है। अगर किसी के पास धन है, चाहे वो कितना ही करप्टेड हो, उसके समाज में स्वीकार्यता या एक्सेप्टेबिलिटी जो होती है फिर भी बनी रहती है। तो ऐसी स्थिति में लगातार धन का बढ़ता महत्व भी Corruption का एक कारण है। इसके अलावा हम देखें तो लगातार नैतिकता और मूल्यों की गिरावट भी भ्रष्टाचार का एक कारण है। आप पहले हमें बताते थे बेईमानी नहीं करनी चाहिए, ठीक है, ये सिखाया जाता था, हमारे मॉरल वैल्यूज़ बहुत हाई होते थे। लेकिन आज अगर हम देखें तो जो हमारे एथिकल वैल्यूज़ हैं, जो मॉरल वैल्यूज़ है, उनमें क्या आई है, कमी आई है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को भ्रष्ट आचरण करने में बिल्कुल भी डर नहीं लगता है, उसके लिए वो बहुत सहज महसूस करता है। इसके अलावा यदि हम बात करें तो भाई भतीजावाद, जिसे हम नेपोटिज्म कहते हैं, या जो व्यक्ति जातिगत मान्यताएं होती है कि अपनी ही जाति का व्यक्ति आए तो हम उसे हेल्प करने के लिए करप्ट प्रैक्टिसेस भी यूज़ कर लेते हैं, या नेपोटिज्म के माध्यम से हम योग्य व्यक्ति के स्थान पर अयोग्य अपने भाई भतीजे को उस जगह प्लेस कर देते हैं, तो ये भी एक चीज़ देखी जाती है। इसके अलावा सामाजिक संस्थाओं की भूमिका में कमी, जितनी भी सामाजिक संस्थाएं हैं, चाहे हमारा जाति है, समाज है, इनकी जो भूमिका है वो लगातार क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है। इवन हमारी जो शिक्षा पद्धति है, जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, उसमें भी मूल्यों में कमी दिखाई दे रही है। आज हम देखें तो शिक्षा में भी लगातार व्यवसायीकरण बढ़ रहा है, निजीकरण बढ़ रहा है। आज जो टीचर और स्टूडेंट का जो रिलेशनशिप था, ठीक है, जो पहले सम्मान पर आधारित होता था, आज वो सिर्फ एक व्यवसाय आधारित हो गया है। टीचर को लगता है कि मुझे पैसा मिल रहा है इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ, और स्टूडेंट को लग रहा है क्योंकि मैं पैसा दे रहा हूँ इसलिए मुझे टीचर पढ़ा रहा है। तो हमारी शिक्षा व्यवस्था में भी लगातार क्या आ रही है, मूल्यों में कमी आ रही है। राष्ट्रीयता की भावना लगातार कमजोर होना भी एक तरीके से भ्रष्टाचार का कारण है। नियमों और कानूनों का प्रभावी क्रियान्वयन न होना, तो जब नियम और कानून प्रभावी रूप से क्रियान्वित नहीं होंगे तो कहीं ना कहीं जाकर उसमें हमें क्या दिखेगा, भ्रष्ट गतिविधियों का बोलबाला दिखेगा। तो ऐसी स्थिति में यदि हम बात करें तो प्रशासनिक रूप से, राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से कई सारे कारण हैं जो कि भ्रष्टाचार के लिए उत्तरदायी माने जा सकते हैं। तो पहला आप लिखेंगे इसमें राजनीतिक कारण में राजनीतिक सत्ता व पद प्राप्ति की महत्वाकांक्षा, और इस महत्वाकांक्षा के लिए व्यक्ति कोई भी करप्ट प्रैक्टिस कर सकता है, ठीक है, और अल्टीमेटली उससे क्या मिलता है, भ्रष्टाचार को बल मिलता है, ठीक है। चुनाव में धन बल, बाहुबल का बढ़ता प्रयोग। और भाई जिसके पास धन बल है, बाहुबल है, तो कहीं ना कहीं वो आगे जाके इनको कैश करने के लिए करप्ट प्रैक्टिसेस को बल देगा ही देगा। राजनीतिक दलों द्वारा अपने हितों को प्राथमिकता देना, ठीक है, राजनीति का अपराधीकरण हो रहा, राजनीति का अपराधीकरण होना। तो जब आपराधिक प्रवृत्ति के लोग राजनीति में आएंगे तो भ्रष्टाचार तो बढ़ेगा ही, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें प्रशासनिक कारणों की, कि तो प्रशासनिक कारणों में पहला तो है नौकरशाही व लाल फीताशाही, कि जो भी कार्य होते हैं वो इतने जटिल होते हैं, रेड टेपिज्म कहते हैं इसे, लाल फीताशाही को। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो जो भी प्रक्रियाएं हैं, जो निर्णय है, वो इतनी जटिल प्रक्रियाओं से होते हैं कि वहां पर भ्रष्टाचार की जो प्रवृत्ति है वो अपने आप ही बढ़ जाती है, ठीक है। दूसरा है नौकरशाही का राजनीतिकरण, नौकरशाही का राजनीतिकरण। आजकल जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं वो भी अच्छे पद ट्रांसफर के लिए, अच्छे पोजीशन के लिए, अच्छे पद के लिए, अच्छे डिपार्टमेंट के लिए जो भी राजनीतिज्ञ होते हैं उनसे अपने संबंध अच्छे बनाकर रखते हैं और इस तरीके की जो करप्ट प्रैक्टिसेस होती है उन पर ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। इसके अलावा लोक सेवकों की आय कम होना, लोक सेवकों की आय का कम होना, आ, कम आय, लोक सेवकों की कम आय व प्रोत्साहन, ना कोई ऐसे बेनिफिट्स मिलते हैं उनको जिसके कारण वो ये करप्ट प्रैक्टिसेस छोड़ सके। तो लगातार क्या होता है, उनकी जो करप्ट प्रैक्टिसेस है वो बढ़ती ही जाती है, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें तो कानूनों का प्रभावी क्रियान्वयन न होना, प्रभावी क्रियान्वयन न होना। आज आप इसको देख सकते हैं कि आज भी लोकपाल कितने समय बाद हमारे यहाँ लोकपाल व्यवस्था को शुरू किया गया, ठीक है। इसके अलावा प्रभावी नियंत्रण तंत्र की कमी, प्रभावी शिकायत तंत्र या नियंत्रण तंत्र की कमी का अभाव पाया जाना। सामाजिक कारकों में यदि हम बात करें तो सामाजिक संस्थाओं की ताओं की भूमिका में कमी में कमी, शिक्षा व्यवस्था में मूल्यों का ह्रास का ह्रास, नैतिकता व मूल्यों में गिरावट। और ये तो आप देख रही हैं आज वैल्यूज कम होती जा रही है। पहले हमें थोड़ा सा भी अगर कोई करता था भ्रष्टाचार तो उसको लगता था नहीं ये गलत है, इसका मुझे आगे क्या करना पड़ेगा, परिणाम भुगतना पड़ेगा, पाप है, गलत है। ये आजकल चीजें खत्म होती जा रही है। तो जो भी वैल्यूज थे, जो एथिकल वैल्यूज थी, वो आजकल लगातार कम होती जा रही है। उपभोक्तावादी संस्कृति का बढ़ना, उपभोक्तावादी व व्यक्तिवादी वाद का बढ़ना। इसके अतिरिक्त यदि हम बात करें तो धन का बढ़ता महत्व। आजकल क्या है, चाहे कोई कितना ही व्यक्ति करप्ट हो, पैसा होना चाहिए, धन का बढ़ता महत्व। और धन ही क्या हो गया, आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा का आधार माना जाने लगाता है। तो ये क्या है, कुछ सोशल और एथिकल रीजंस है Corruption के लिए। इसके अलावा हम आर्थिक की बात करते हैं कि आर्थिक कारण क्या-क्या है भ्रष्टाचार के। आर्थिक कारण, तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो आर्थिक कारण है, देश के लचीले कानून होना, ठीक है, देश का लचीला कानून। फिर है कम निम्न अवसंरचना विकास, विकास, प्रौद्योगिकी का निम्न स्तर। आज अब तो बढ़ गया है, लेकिन अगर हम बात करें जनरली तो आज भी जो टेक्नोलॉजी का स्तर है वो काफी कमजोर पाया जाता है, ठीक है। असमानताओं का उच्च पाया जाना और अनौपचारिक क्षेत्र का ज्यादा हिस्सा होना भी इसका एक कारण है। तो असमानताओं का अधिक होना, का अधिक होना, ये क्या है, भ्रष्टाचार के कारण है। और देखिए, जब आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा तो या तो ओवरऑल पूछा जाएगा तो आपको पॉइंट्स में लिखना है इन सबको इंक्लूड करके, और अगर आपसे पूछा जाता है कि भ्रष्टाचार के राजनीतिक कारण बताइए तो सिर्फ आपको राजनीतिक लिखना है, आर्थिक पूछे जाते हैं तो आर्थिक लिखने हैं, और अगर आपसे सामाजिक पूछे जाते हैं तो सामाजिक लिखने हैं। इस प्रकार से अगर आगे आपको जो प्रश्न है अगर पॉइंट में पूछा जाता है तो पॉइंट में लिखना है, और अगर आपसे डायरेक्ट पूछा जाना है तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो। जैसे लाल फीताशाही, नौकरशाही की प्रवृत्ति का बढ़ना, धन का महत्व महत्व, राजनीति में भ्रष्टाचार का पाया जाना, नैतिकता व मूल्यों में गिरावट आना, बढ़ती हुई भौतिकतावादी व उपभोक्तावादी प्रवृत्ति, भाई भतीजावाद व जातिगत मान्यताएं होना, सांस्कृतिक कारक कि भाई हर कोई ऐसा करता है कि भ्रष्टाचार ऐसा तो है ही नहीं मैं कर रहा हूँ, तो ये क्या है, एक सांस्कृतिक कारण है। सामाजिक भूमि जो संस्थाएं हैं उनकी कमी पाया जाना, राष्ट्रीयता की भावना का कमजोर होना, ठीक है, कमजोर संस्थाएं होना, जैसे आज भी सीवीसी है वो एक सलाहकारी संस्था है, लोकपाल है, तो ये जो संस्थाएं हैं जो कि भ्रष्टाचार के क्षेत्र में काम कर रही हैं वो आज भी कमजोर है। आज सीबीआई अगर हम देखें तो वो सरकार द्वारा संचालित होती है, तो ऐसी स्थिति में ये कमजोर संस्थाएं बहुत बेहतर भ्रष्टाचार के लिए कार्य नहीं कर पा रही है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ से अगर प्रश्न पूछा जाता है उसी अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। अब हम बात करेंगे कि भ्रष्टाचार के दुष्परिणाम क्या-क्या है। चार के दुष्परिणाम या दुष्प्रभाव। जब भ्रष्टाचारों के दुष्प्रभाव या परिणामों की हम चर्चा करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि भ्रष्टाचार से हमारी राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय जो प्रगति है उसमें रुकावट आती है, उसमें बाधा आती है। भ्रष्टाचार के माध्यम से जो भी हमारी पब्लिक प्रॉपर्टी है, सार्वजनिक संपत्ति है, उसका संरक्षण नहीं हो पाता, क्योंकि सबको लगता है कि ये हमारी तो है नहीं, इसका जितना ज़्यादा बेनिफिट उठाया जाए उतना आप उठा सकते हैं। सामाजिक जो भाईचारा है और जो नैतिकता है उसमें भी कमी आती है। सामाजिक और जो आर्थिक विषमता होती है उसमें वृद्धि हो जाती है। आप देखते हैं कि भ्रष्टाचार करने वाले व्यक्ति को सामाजिक प्रतिष्ठा समाज में ज़्यादा मिलती है, बजाय जो ईमानदार व्यक्ति होता है उसको जो प्रतिष्ठा होती है वो कम मिलती है। इसके अलावा संसाधनों का भी न्यायोचित वितरण नहीं हो पाता, क्योंकि जो भ्रष्टाचारी व्यक्ति होता है वो संसाधनों का ज़्यादा कंजप्शन कर लेता है, ठीक है, क्योंकि उसके पास क्या होता है, धन या आर्थिक रूप से सुदृढ़ता पाई जाती है। सामाजिक स्तर पर अपराध, संघर्ष, इनमें वृद्धि भी देखने को मिलती है। सेवाओं की जो गुणवत्ता होती है उसमें कमी आती है और विकास का अभाव देखा जाता है। जब कोई चीज़ में भ्रष्टाचार होगा तो गुणवत्ता में तो अपने आप ही क्या आएगी, कमी आएगी। तो इसके अगर दुष्प्रभावों की बात करें तो पहला है राष्ट्रीय एकता व प्रगति में बाधक। राष्ट्रीय एकता व प्रगति में बाधक। दूसरा, सामाजिक आर्थिक विकास का अवरुद्ध होना, विकास का अवरुद्ध होना, सार्वजनिक संपत्ति का उचित उपयोग न होना, उचित उपयोग न होना, ठीक है। और आप देखते ही हैं कि सार्वजनिक जो संपत्ति होती है उसका संरक्षण भी नहीं हो पाता और उसका उचित उपयोग भी नहीं हो पाता है। संसाधनों का, का न्यायोचित वितरण न होना, वितरण न होना, सेवाओं की गुणवत्ता में कमी आना, गुणवत्ता में कमी आना। तो सेवाओं की जो गुणवत्ता है उसमें भी कमी आती है। आर्थिक विकास में रुकावट पैदा करना, तो जो आर्थिक विकास है वो भी क्या हो जाता है, रुक जाता है। साथ ही साथ यदि हम बात करें तो सामाजिक स्तर पर अपराध और संघर्षों में भी क्या हो रही है, लगातार वृद्धि हो रही है। तो इसके माध्यम से यदि हम देखें राजनीतिक संस्था में, और ये जो चीज है भ्रष्टाचार, वो लोकतंत्र के लिए भी, लोकतंत्र की मजबूती पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है, मजबूती पर प्रतिकूल प्रभाव उत्पन्न करती है। क्योंकि जब भ्रष्टाचार होगा तो जो हमारा लोकतंत्र है या जो लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं वो भी बेहतर रूप से कार्य नहीं कर पाएगी। इससे नकारात्मक प्रवृत्तियों का भी विकास होता है। तो नकारात्मक प्रवृत्तियों का विकास, नकारात्मक प्रवृत्तियों जैसे जातिवाद, नक्सलवाद, सांप्रदायिकता आदि का बढ़ना। तो जो नकारात्मक प्रवृत्तियां हैं उसको भी क्या मिलता है, इसके माध्यम से प्रोत्साहन मिलता है। इससे राष्ट्रीय सुरक्षा के जो मुद्दे हैं वो भी प्रभावी हो जाते हैं, जैसे मनी लॉन्ड्रिंग है, आतंकवादी तत्व है, ठीक है, जो अपात्र व्यक्तियों की भर्ती है, इस तरीके की चीजें भी दिखाई जाती है, ठीक है। कर प्रशासन में भ्रष्टाचार से आय में भी कमी आती है, कर प्रशासन में भ्रष्टाचार से से राजस्व में कमी, राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे प्रभावित होते हैं। और जैसे हम बात कर सकते हैं मनी लॉन्ड्रिंग, जिसे हम धन शोधन भी कहते हैं, धन शोधन, आतंकवाद के लिए जो फंडिंग है वो भी एक तरीके से उसका सोर्स भी भ्रष्टाचार ही होता है। तो इन सब के माध्यम से क्या होता है, भ्रष्टाचार एक नकारात्मक गतिविधि है जिससे हम सामाजिक रूप से लड़ने का प्रयास कर रहे हैं। फिर हम बात करते हैं कि भ्रष्टाचार के नियंत्रण के क्या-क्या प्रयास अब के तक किए जा चुके हैं। तो भ्रष्टाचार नियंत्रण की नियंत्रण के प्रयासों की यदि हम बात करें कि प्रयास, तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में कि भ्रष्टाचार के लिए क्या-क्या प्रयास किए गए हैं। तो उसमें हमारी आती है नोलन समिति। नोलन समिति ये आप एथिक्स में भी पढ़ेंगे, मैनेजमेंट में भी पढ़ेंगे। नोलन समिति 1995 में यूके में गठित की गई थी और इसके द्वारा सात महत्वपूर्ण प्रशासनिक मूल्यों पर जोर देने के लिए बात की गई थी। इसमें जैसे इंटीग्रिटी यानी सत्यनिष्ठा, अकाउंटेबिलिटी यानी जवाबदेहिता, फिर सेल्फिशनेस यानी निस्वार्थता, इसके अलावा फिर लीडरशिप यानी नेतृत्व, ओपननेस यानी खुलापन, ऑब्जेक्टिविटी यानी वस्तुनिष्ठता और साथ ही हॉनेस्टी यानी ईमानदारी जैसे सात महत्वपूर्ण प्रशासनिक मूल्य प्रशासकों पर लागू करने के लिए कहा गया था। तो नोलन समिति के द्वारा सात प्रशासनिक मूल्यों को अपनाने की बात की थी। अगर ये मूल्य अपना लिए जाते हैं तो जो भ्रष्टाचार है, क्योंकि हमने इसमें ईमानदारी शामिल किया है, हमने इसमें ओपननेस को शामिल किया है, हमने इसे अकाउंटेबिलिटी को शामिल किया है, तो भ्रष्टाचार अपने आप ही कम हो जाएगा। अगला जो प्रयास है वो संथानम समिति के द्वारा देखा जाता है और आपको पता है कि भ्रष्टाचार के संबंध में 1964 में संथानम समिति का गठन किया गया था और इसी संथानम समिति के सिफारिश के आधार पर सीवीसी यानी केंद्रीय सतर्कता आयोग की भी स्थापना की थी। ठीक है, तो इसके द्वारा ही फिर सीवीसी यानी केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन किया गया था। केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना की गई थी।
इसके अतिरिक्त हम बात करें तो भ्रष्टाचार के लिए लोकपाल व लोकायुक्त जैसी संस्थाओं का गठन किया गया। लोकपाल व लोकायुक्त संस्थाओं का गठन किया गया। तो राज्य स्तर पर तो लोकायुक्त संस्थाएं और केंद्र के स्तर पर लोकपाल का गठन किया गया का गठन किया गया। इसी परिप्रेक्ष्य में यदि हम बात करें तो कई सारे और भी प्रयास किए गए। जैसे यदि हम बात करें कंपनी एक्ट में भी धोखाधड़ी को दंडनीय अपराध बताया गया है। कंपनी एक्ट 2013 में धोखाधड़ी को दंडनीय अपराध के रूप में शामिल किया गया है। तो जो कंपनीज इस एक्ट के अंडर में रजिस्टर्ड होती हैं उन सब पर ये लागू होता है, तो ये भी प्रयास इसके तहत किया गया है। एक कानून भ्रष्टाचार के संबंध में आया था, भ्रष्टाचार निवारण एक्ट 1988, भ्रष्टाचार निवारण एक्ट 1988। और ये जो एक्ट है इसके तहत रिश्वत लेना और देना दोनों को ही क्या घोषित किया गया, अपराध घोषित किया गया। और इसमें संशोधन भी किया गया था 2018 में, और उसके तहत भ्रष्टाचार को अपराध की श्रेणी में शामिल किया गया है। तो इसमें 2018 में संशोधन हुआ था और उसी के तहत भ्रष्टाचार को अपराध की श्रेणी में शामिल किया गया है। तो वर्तमान में भ्रष्टाचार क्या है, एक अपराध की श्रेणी में शामिल है। इसके अलावा भी सरकार द्वारा समय-समय पर कई प्रयास किए गए जिससे भ्रष्टाचार को नियंत्रित किया जा सके। जैसे हम बात करें लोक सेवा गारंटी एक्ट, लोक सेवा गारंटी एक्ट ये 2011 में बना था। फिर राजस्थान जन सुनवाई, ये राजस्थान के स्तर पर प्रयास है, एक्ट 2012। शिकायत निवारण तंत्र के रूप में जनसंपर्क पोर्टल है। केंद्रीय स्तर पर यदि हम बात करें तो नागरिक अधिकार पत्र है, सिटीजन चार्टर, जिसके माध्यम से सेवाओं की उपलब्धता को सुनिश्चित किया जाएगा, उनकी संपूर्ण व्याख्या की जाएगी। तो ये कई सारे प्रयास हैं जिनके माध्यम से सरकार लगातार प्रयास कर रही है। इवन आईपीसी यानी इंडियन पैनल कोड जो है उसमें भी रिश्वत, धोखाधड़ी और जो भ्रष्ट आचरण है उसको परिभाषित किया गया है, उसको कवर किया गया है। तो ये कई सारे ऐसे प्रयास हैं जिसके माध्यम से लगातार सरकार भ्रष्टाचार को रोकने का प्रयास कर रही है, बेनामी लेन देन को रेगुलेट करने के लिए भी एक एक्ट आया था, बेनामी लेन देन निषेध एक्ट 1986। तो ये कई सारे प्रयास के माध्यम से सरकार भ्रष्टाचार को नियंत्रित करने का प्रयास कर रही है। यहाँ से देखिए जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि भ्रष्टाचार को परिभाषित कीजिए, ये प्रश्न, भ्रष्टाचार एक बुराई किस प्रकार से है, भ्रष्टाचार की परिभाषाएं पूछी जा सकती है अलग-अलग जो मैंने बताई कौटिल्य के द्वारा, भ्रष्टाचार निरोधक समिति के द्वारा, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग के द्वारा, भ्रष्टाचार के कारण एज ए ओवरऑल भी 50 वर्ड्स में पूछे जा सकते हैं, या किसी एक आधार पर, राजनीतिक आधार पर, प्रशासनिक आधार पर, सामाजिक व नैतिक आधार पर या आर्थिक आधार पर भी पूछे जा सकते हैं। भ्रष्टाचार के जो परिणाम है या दुष्प्रभाव है उन पे पूछा जा सकता है प्रश्न। साथ ही भ्रष्टाचार के निवारण के प्रयासों पर भी प्रश्न पूछा जा सकता है। भ्रष्टाचार से निपटने हेतु जो सेकंड एआरसी है उसने भी कुछ सिफारिशें प्रस्तुत की थी, उन पर भी एक बार चर्चा करते हैं। तो एआरसी सेकंड के द्वारा भ्रष्टाचार के संबंध में सिफारिशें के रोकथाम के संबंध में में सिफारिशें। और देखिए एआरसी सेकंड जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है पूरे आरएस के सिलेबस के लिए ही, और इसमें जो की पॉइंट्स है, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट सेगमेंट्स है उसको आपको एक बार रीड आउट जरूर करना है, क्योंकि आंसर के वैल्यू एडिशन में आपको बहुत हेल्प देने वाली है। तो सेकंड एआरसी जो है भारत का एक सलाहकारी निकाय है, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग, उसने भ्रष्टाचार के मुद्दे पर कई सारी जो है सिफारिशें अपनी तरफ से प्रस्तुत की, और इस सिफारिशों का जो मुख्य उद्देश्य है वो है रेट को बढ़ावा देना। रेट क्या है आपका? ये है आपका कि अकाउंटेबिलिटी को बढ़ाना, रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी उत्तरदायित्व, जवाबदेहिता व पारदर्शिता को बढ़ावा देना, पारदर्शिता को बढ़ावा देना। देखिए कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो आपको याद होने चाहिए जहां पर आप, आप अपने आंसर में वैल्यू एडिशन कर सकें। तो इसका मेन उद्देश्य क्या था इस रिपोर्ट का कि रेट को बढ़ावा दिया जाए, यानी सार्वजनिक प्रशासन जो है उसमें हम भ्रष्टाचार को रोकें, सार्व-, जो सरकारी कार्य हैं उसमें पारदर्शिता को बढ़ाएं, प्रशासन को ज़्यादा जिम्मेवार बनाएं और ज़्यादा उत्तरदायी बनाएं। ये क्या था इस सिफारिशों के पीछे एआरसी सेकंड का उद्देश्य था। यदि हम बात करें तो इसमें क्या-क्या सिफारिशें प्रस्तुत की गई, तो पहला किया गया कि भ्रष्टाचार रोधी जो भी उपाय हैं उन्हें मजबूत किया जाए, भ्रष्टाचार विरोधी उपायों को मजबूत करना।
मजबूत किया जाए। यहाँ हम बात कर रहे हैं कि भ्रष्टाचार रोधी जो उपाय हैं उनको मजबूत किया जाए, यानी हमें एक तो सीवीसी को मजबूत करना होगा, उसे उसकी जो भूमिका है, उसकी जो स्वायत्तता है उसे और बढ़ाना होगा, जो कि मात्र एक सलाहकारी निकाय के रूप में काम कर रही है। तो यहाँ पर हमें सीवीसी पर बल देना होगा। सीबीआई जो एक तरीके से सरकार जो है उसकी एक संस्था के रूप में काम करती है, जो कि सरकार के जो भ्रष्टाचार है उसको प्रभावी रूप से उजागर करने में असक्षम रहती है, उसको भी हमें मजबूत करना होगा। यानी भ्रष्टाचार के मामले से निपटने में सीबीआई की जो स्वायत्तता है और जो प्रभावशीलता है उसको हमें बढ़ाना होगा, उसे सुनिश्चित करना होगा। इसके अलावा हमें जो विसल ब्लोअर संरक्षण एक्ट है 2014 का, उसके तहत विसल ब्लोअर जो कि भ्रष्टाचार के खिलाफ उठ, आवाज़ उठाते हैं, ऐसे व्यक्तियों को विसल ब्लोअर्स कहते हैं, उनकी सुरक्षा, उनके प्रोत्साहन के लिए भी हमें कार्य करना होगा। दूसरा इसमें कि जो विवेकाधिकार है उसको कम करना होगा। और जब हमने सेकंड एआरसी की भ्रष्टाचार की परिभाषा पढ़ी थी, उसमें हमने देखा था विवेकाधिकार को कम करना कितना ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ आपने देखा था एकाधिकार प्लस विवेक माइनस जवाबदेहिता। तो जब आपका एकाधिकार ज़्यादा बढ़ जाता है, हर चीज़ के डिसीजन आप खुद ले सकते हो, तो ऐसी स्थिति में भ्रष्टाचार की जो संभावनाएं होती है वो भी ज़्यादा हो जाती है। जो अधिकारी है वो अपनी विवेकाधिकारी शक्तियों का दुरुपयोग करने लग जाते हैं। ऐसी स्थिति में हमें क्या करना होगा, इस विवेकाधिकार को कम करना होगा, उसे संतुलित करने का प्रयास करना होगा। साथ ही हमें प्रौद्योगिकी के प्रयोग को भी बढ़ावा देना होगा, के उपयोग को प्रोत्साहन। और ये लगातार हम कर रहे हैं कि जितनी भी चीज़ें हैं वो आईटी के यूज़ के माध्यम से होगी तो वहाँ पर भ्रष्टाचार की संभावनाएं कम होगी। इसीलिए देखिए आजकल ई टेंडर्स निकलते हैं, ई बोली लगती है, जितनी भी चीज़ें हैं आज वो आईटी के माध्यम से हो रही है। आईटी के माध्यम से या ऑनलाइन प्रोसेस होने के कारण वहाँ पे भ्रष्टाचार की जो संभावनाएं हैं वो कम होती जा रही है। हमें अपनी पुलिस व्यवस्था को भी सुधार करना होगा, पुलिस व्यवस्था में सुधार करना होगा तथा उन्हें तथा उनकी जवाबदेहिता को बढ़ाना होगा, जवाबदेहिता में वृद्धि करनी होगी। तो अगर हम हमारे पुलिस प्रशासन में सुधार कर लेते हैं तो भी भ्रष्टाचार में काफ़ी सुधार होगा, क्योंकि जो कानून प्रवर्तन एजेंसियां हैं, जो पुलिस है, वो हमारी अखंडता और प्रभावशीलता को बढ़ाने के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। पुलिस बल में हमें पारदर्शिता, जवाबदेहिता और व्यावसायिकता को बढ़ाने पर बल देना पड़ेगा। साथ ही हमें सामुदायिक पुलिसिंग, जो कम्युनिटी पुलिसिंग है, उस पर भी बल देना होगा, जिससे पुलिस और जनता के मध्य जो संबंध है वो सहज हो सके, जनता में पुलिस के प्रति एक विश्वास पैदा हो सके, जिससे भ्रष्टाचार और सत्ता के दुरुपयोग के जो मामले हैं उनमें कमी आएगी। हमें नैतिक प्रशासन को भी बढ़ावा देना होगा।
हमें नैतिक प्रशासन को प्रोत्साहित करना होगा। और ये कब होगा? जब हम प्रशासन में नैतिक मूल्यों का समावेश करेंगे। हमें इसके लिए आचार संहिता लागू करनी होगी जो अधिकारियों के द्वारा फॉलो की जानी चाहिए। सिटीजन चार्टर जैसी चीज़ें हैं उनको लागू करने का प्रयास किया जाएगा जाना चाहिए, जिससे जवाबदेहिता बढ़े, सार्वजनिक सेवाओं के वितरण में सुधार हो, साथ ही जन जागरूकता अभियानों पर भी बल दिया जाना चाहिए कि भ्रष्टाचार के संबंध में जन जागरूकता को बल दिया जाए। और ये लगातार सरकार कर रही है। आजकल आप देखेंगे मैसेज आता है कि कोई भी आपसे रिश्वत मांगे तो आप तुरंत मना करें या तुरंत संपर्क करें। एसीबी, सीबीआई के द्वारा भी या गवर्नमेंट पोर्टल के माध्यम से आपको मैसेजेस रिसीव होते हैं। तो ये भी हमें करना होगा। मीडिया और शिक्षा के माध्यम से हमें जन जागरूकता लानी होगी। जो भ्रष्टाचार के नकारात्मक प्रभाव है उनसे लोगों को अवगत कराना होगा, जिससे हम इस प्रक्रिया या इस समस्या का समाधान कर सकें। और साथ ही हमें ई गवर्नेंस और डिजिटलीकरण पर भी बढ़ावा देना होगा। तो ई गवर्नेंस व डिजिटलीकरण को बढ़ावा देना, और जब हम डिजिटलीकरण को बढ़ावा देंगे, ई गवर्नेंस को बढ़ावा देंगे, तो उससे जो मानवीय हस्तक्षेप है उसके अवसर कम हो जाएंगे और ऐसी स्थिति में चीज़ें ऑनलाइन होगी, ऑनलाइन होगी तो उसमें ट्रांसपेरेंसी ज़्यादा रहेगी, अकाउंटेबिलिटी ज़्यादा रहेगी और उससे भ्रष्टाचार की जो घटनाएं हैं वो भी कम हो जाएगी। तो आज की क्लास में हमने चर्चा की कि भ्रष्टाचार क्या है, भ्रष्टाचार की प्रमुख परिभाषाओं के बारे में हमने बात की, भ्रष्टाचार के जो प्रमुख कारण है, राजनीतिक कारण, प्रशासनिक कारण, आर्थिक कारण, सामाजिक व नैतिक कारण, साथ ही भ्रष्टाचार के जो दुष्परिणाम है या जो दुष्प्रभाव है उनके बारे में चर्चा की। भ्रष्टाचार के नियंत्रण के लिए किए जाने वाले जो प्रयास हैं, चाहे नॉलन समिति हो, संथानम समिति, सीवीसी हो, आपका कंपनी एक्ट 2013 हो, लोकपाल लोकायुक्त का गठन हो, आईपीसी की बात हो, जनसंपर्क पोर्टल की बात है, चाहे लोक सेवा गारंटी एक एक्ट है, इनके बारे में आज की क्लास में हमने चर्चा की। और अंतिम रूप से जो भ्रष्टाचार से निपटने हेतु सेकंड एआरसी की जो इंपॉर्टेंट सिफारिशें थी उनके बारे में हमने चर्चा की और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से डायरेक्टली भी प्रश्न पूछा जा सकता है। ठीक है, तो पढ़ते रहिए, लिखते रहिए, मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much.